नमस्ते एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं parameters that can distract the users के ऊपर। इसका मतलब ये है कि अगर सपोज आप एप्लीकेशन या अगर सपोज आप वेबसाइट बनाते हो तो ऐसे कौन से कौन से पैरामीटर्स हैं जिनकी वजह से आपका जो user है वो आपका वो डिस्ट्रैक्ट होकर आपके एप्लीकेशन या वेबसाइट से चले जाएगा। ठीक है, तो अभी सबसे पहला पैरामीटर है Cluttered Layouts. अब Cluttered Layouts का मतलब ये है कि अगर सपोज आपके वेबसाइट या एप्लीकेशन में जो लेआउट्स है वो बहुत ज़्यादा क्लटर्ड है। क्लटर्ड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ। तो अगर सपोज आपके लेआउट्स बहुत ज़्यादा क्लटर्ड है तो it is a very bad thing and इसकी वजह से वो आपका user जा सकता है। तो आपका जो लेआउट होगा वो एकदम साफ सुथरा होना चाहिए एंड बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होना चाहिए। एक स्टडी के अकॉर्डिंग ये पाया गया है कि 38% ऑफ the लोग बाहर चले जाते हैं एक वेबसाइट या एप्लीकेशन को छोड़ के जस्ट because उसका लेआउट बहुत ज़्यादा अनअट्रैक्टिव है उसके वजह से। सेकंड पॉइंट के ऊपर आता है। सेकंड पॉइंट कहता है visual inconsistency and improper alignment of elements. Example के साथ समझाऊंगा, वैसे लाइक थ्योरी वगैरह जो एग्जाम में आपको जो चीज़ें लिखनी है वो नोट्स में तो मैंने कवर कर दिया है, बट मैं एग्जाम्पल के साथ इसीलिए समझा रहा हूँ ताकि आपको लाइक आप रिलेट कर पाओगे। ठीक है, तो अभी मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, अपन अगर सपोज पेज या एप्लीकेशन पे कोई पेज बनाता है तो उसमें जो सबमिट बटन होता है या कैंसिल बटन या ओके बटन जो भी है, मोस्टली सबमिट बटन को पकड़ के हम आगे चलेंगे। अगर सपोज सबमिट बटन है तो मोस्टली हम पेज के नीचे रखते हैं। ठीक है, तो अभी विजुअल इनकंसिस्टेंसी का मतलब ये है कि अगर सपोज हम सपोज मान लो सबमिट बटन पेज के बॉटम राइट पे रख रहे हैं तो हर एक पेज में हमें वो सबमिट बटन बॉटम राइट पे रखना है। इसका, इसके पीछे का रीज़न ये है कि अगर सपोज आप ये करते हो तो आप एक प्रेडिक्टेबिलिटी नाम का एलिमेंट user के दिमाग में डालना अचीव कर लेते हो। मतलब user प्रेडिक्ट कर पाएगा कि, कि अगर इस पेज पे सबमिट बटन बॉटम राइट साइड पे है तो अगले सारे के सारे पेजेस में वहीं पे होगा सबमिट बटन। अगर सब आप इधर उधर इधर उधर ऐसा करोगे तो उसका जो प्रेडिक्टेबिलिटी है वो नहीं अचीव हो पाएगा and this is very bad sign and उसकी वजह से आपका जो user है वो डिस्ट्रैक्ट होके बाकी के दूसरे वेबसाइट पे जाएगा। ठीक है, एंड दूसरा जो पॉइंट था इसमें वो है इम्प्रॉपर अलाइनमेंट ऑफ एलिमेंट्स। इसका मतलब ये है कि आपके जो पेज पे जो एलिमेंट्स है उनका जो अलाइनमेंट है वो बहुत ज़्यादा प्रॉपर और बहुत ज़्यादा एक लाइन में होना चाहिए। मैं यहाँ पे एग्जांपल दे दूंगा, ओके, आप देख सकते हो यहाँ पे एक एग्जिस्टिंग सिस्टम है और एक यहाँ पे रीडिजाइन सिस्टम है। तो एग्जिस्टिंग सिस्टम का जो अलाइनमेंट एलिमेंट्स है वो प्रॉपर नहीं है, वो इम्प्रॉपर है। ठीक है, जिनकी वजह से, जिसकी वजह से user डिस्ट्रैक्ट होकर चले जाएगा। बट यहाँ पे जो रीडिजाइन सिस्टम है उसका जो अलाइनमेंट है वो बहुत ज़्यादा प्रॉपर है और जिनकी वजह से user वहाँ पे बना रहेगा। थर्ड पॉइंट पर ऊपर आते हैं हम लोग। थर्ड पॉइंट कहता है कि मिसलीडिंग headlines एंड इमेजेस। इसका मतलब ये है कि सिर्फ आपके वेबसाइट या एप्लीकेशन के ऊपर व्यूज़ बढ़ाने के लिए या हिट्स बढ़ाने के लिए अगर सपोज आप मिसलीडिंग headlines का इस्तेमाल कर रहे हो या मिसलीडिंग इमेजेस का इस्तेमाल कर रहे हो तो उसके वजह से भी वो user डिस्ट्रैक्ट होके दूसरे वेबसाइट पे जा सकता है। मतलब आपको एक टाइम पे एक व्यू तो मिल जाएगा या एक हिट या लाइक जो भी होगा वो तो मिल जाएगा, बट user को आके यही पता चलेगा कि ये जो वेबसाइट या एप्लीकेशन है ये एक फर्जी वेबसाइट या एप्लीकेशन है, जिस चीज़ के लिए वो आया है वो चीज़ नहीं मिलेगा, ठीक है। इसमें फेक headlines या फेक इमेजेस भी आते हैं और क्लिक बेटी headlines और क्लिक बेटी इमेजेस भी आते हैं। यूट्यूबर्स जैसे क्लिक बेट करते हैं या यूट्यूबर्स जैसे फेक इमेजेस डालते हैं जस्ट व्यूज़ या ऐसी चीज़ें बढ़ाने के लिए, तो वो एक फ़र्जी चीज़ है। मतलब उससे पता चल जाता है सामने वालों को ये एक अच्छा चैनल नहीं है, ये एक बहुत बुरा चैनल है। फोर्थ पॉइंट के ऊपर आते हैं। फोर्थ पॉइंट कहता है over use of too many bright colours. अब इसका और ये कंसिस्टेंसी का एक अच्छा नाता है। अब इसका मतलब ये है कि अगर सपोज आपका एक कलर कॉम्बिनेशन है आपके वेबसाइट का, तो उसी कलर कॉम्बिनेशन से आपको आगे बढ़ना है। मतलब एक पेज का अगर कोई कलर कॉम्बिनेशन है, मान लो ब्लैक एंड येलो, तो इसी कलर कॉम्बिनेशन को आपको थ्रू आउट द पेजेस, मतलब मतलब बाकी के पेजेस पे भी यही कलर कॉम्बिनेशन होना चाहिए। और ज़्यादा ब्राइट कलर, बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे user डिस्ट्रैक्ट होता है। ये जो ब्राइट कलर्स होते हैं ये user के आंखों को चुभते हैं और उसकी वजह से user डिस्ट्रैक्ट हो सकता है। And fifth and the last point is unnecessary and irrelevant information, जिसका इसके साथ बहुत ज़्यादा एक गहरा नाता है। अब इसमें भी वही चीज़ डिस्कस करेंगे हम लोग। अगर Unnecessary information है आपके वेबसाइट पे, एप्लीकेशन पे, या इररिलेवेंट information है आपके वेबसाइट या एप्लीकेशन पे, तो उससे क्या होगा, उससे user का टाइम वेस्ट होगा। देखो कैसा है कि हज़ारों वेबसाइट user के पास है, ठीक है। तो अगर सपोज आपके पास user आता है और उसको ये पता चलता है कि आपके वेबसाइट पे इररिलेवेंट information है या Unnecessary information है, तो उसके पास बाकी के ऑप्शंस भी है जहाँ पे बस उतनी ही information है जितने उसे चाहिए। तो ऑब्वियसली आपका जो user है वो डिस्ट्रैक्ट होके उन वेबसाइट्स पे चले जाएगा, ठीक है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके जो वेबसाइट है उसमें इररिलेवेंट या Unnecessary information नहीं होनी चाहिए, बस उतनी information होनी चाहिए जितनी एक user को रिक्वायर्ड है। अब ये पांचों के पांचों पॉइंट्स तो हो गया है, बट एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट और कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा जो आपको आंसर्स में लिखनी है। वैसे नोट्स में तो ये सारी चीज़ें कवर की है, but still another very important point is that अगर सपोज आपके वेबसाइट में अनअपीलिंग डिज़ाइन है या कॉम्प्लिकेटेड नेविगेशन है, या अगर सपोज आपका वेबसाइट या एप्लीकेशन लोडिंग करने में बहुत ज़्यादा समय लगा रहा है, तो वो भी एक बुरी चीज़ होती है, वो भी एक डिस्ट्रैक्टिव चीज़ होती है। आई I mean mean, उसकी वजह से भी user डिस्ट्रैक्ट हो सकता है। अब मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले करूंगा जो आप एग्जाम में भी लिख सकते हो एंड जिसका आपको एग्जाम में आपका आंसर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने में बहुत ज़्यादा उपयोग होगा।